हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फोर्थ की इंग्लिश ग्रामर की वर्कशीट सॉल्व करेंगे। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक है gender. Gender is the fact of being male female. Change the gender of the following nouns. बच्चों, जेंडर का अर्थ है लिंग, जिससे हमें किसी व्यक्ति के महिला या पुरुष होने का पता चलता है। अब यहाँ पर कुछ नाउन्स आपको दिए हुए हैं, संज्ञा शब्द, जिनका आपको जेंडर चेंज करके लिखना है। सो फर्स्ट है ग्रैंडसन, ग्रैंड डॉटर। मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। ग्रैंडसन का मतलब है पोता या नाती और ग्रैंड डॉटर का मतलब है पोती या फिर नातिन। सेकंड है किंग, क्वीन। किंग मीन्स राजा, क्वीन मीन्स रानी। एक्टर, एक्ट्रेस। एक्टर मीन्स अभिनेता, एक्ट्रेस मीन्स अभिनेत्री। ब्राइड, ग्रूम। ब्राइड मीन्स दुल्हन, ग्रूम मीन्स दूल्हा। हस्बैंड, वाइफ। हस्बैंड मीन्स पति, वाइफ मीन्स पत्नी। हॉर्स, मेयर। हॉर्स मीन्स घोड़ा, मेयर मीन्स घोड़ी। Peacock, peahen. Peacock means मोर, पीहेन मीन्स मोरनी। पोइट, पोइटेस। पोइट मीन्स होता है कवि, पोइटेस मीन्स कवित्री। डॉग, बिच। डॉग मीन्स कुत्ता, बिच मीन्स कुतिया। हीरो, हीरोइन। हीरो मीन्स अभिनेता और हीरोइन मीन्स अभिनेत्री। चलिए बच्चों, अब हमारा सेकंड क्वेश्चन है singular means only one, whereas plural means more than one. बच्चों, सिंगुलर से हमें पता चलता है किसी भी वस्तु के एक होने का, उसकी संख्या एक है, एक वचन। और प्लूरल क्या होता है? बहुवचन, एक से ज़्यादा, दो या दो से अधिक, तो उसे हम क्या कहते हैं? प्लूरल कहते हैं। Write the plurals of given word. अब आपको यहाँ पर जो वर्ड्स दिए हुए हैं उनकी प्लूरल फॉर्म लिखनी है। सो फर्स्ट है चेयर, चेयर्स मीन्स कुर्सी, कुर्सियाँ। बैग, बैग्स, बस्ता, बस्ते। ऑरेंज, ऑरेंजेस, संतरा, संतरे। हाउस, हाउसेस। हाउस का मतलब है घर और हाउसेस मतलब बहुत सारे घर। डॉल, डॉल्स, गुड़िया, गुड़ियाँ। लायन, लायंस मतलब एक शेर और लायंस मीन्स बहुत सारे शेर। की, कीज, चाबी, चाबियाँ। हैंड, हैंड्स, हाथ और बहुत सारे हाथ। मैन, मैन। मैन मीन्स बच्चों जिसमें एम ए एन मैन होता है उससे पता चलता है कि ये सिंगुलर है, वन, एक आदमी के लिए बोला जा रहा है ये। और एम ई एन होता है तो ये एक, दो या दो से अधिक पुरुषों के लिए बोला जाता है। विमेन, विमेन मीन्स महिला और विमेन मीन्स महिलाएं, मतलब एक से ज़्यादा महिलाएं।
थर्ड है fill in the blanks with correct words. यहाँ पर आपको फिल इन the blanks भरने हैं जो कि करेक्ट वर्ड को चूज करके। तो फर्स्ट है इसमें वी डैश एप्पल्स डेली, हम डेली एप्पल्स क्या आएगा इसमें? बाय मीन्स अलविदा और दूसरा बाय है उसका अर्थ है खरीदना। तो इसमें हम क्या करेंगे, खरीदने वाला चुनेंगे, ठीक है। तो इसका अर्थ होगा कि वी बाय एप्पल्स डेली, हम डेली एप्पल्स खरीदते हैं। नेक्स्ट है a mouse lived in a hole. बच्चों यहाँ पर जो दो होल दिए हुए हैं, एक है W H O L E, whole means होता है पूरा, जैसे होल क्लास, पूरी क्लास, इस तरीके से, या फिर और नेक्स्ट जो है होल, उसका अर्थ है क्या कहते हैं, छेद, बिल। तो फिर ये किसमें रहता है, माउस किसमें रहता है, बिल में रहता है। तो फिर चूहा बिल में रहता है। ओके, नेक्स्ट है the ships are in the dash. जो जहाज होते हैं वो कहाँ पर होते हैं बच्चों? पहला सी है उसका अर्थ है देखना और दूसरे सी का मतलब है समुद्र। तो जहाज कहाँ पर होते हैं, समुद्र में। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है the ships are in the sea, जो जहाज हैं वो कहाँ पर हैं, समुद्र में हैं। Today I am feeling dash, आज मैं कैसा फील कर रही हूँ। तो यहाँ पर फीलिंग के लिए कौन सा वर्ड आएगा, जैसे फर्स्ट वीक है इसका अर्थ है सप्ताह, और नेक्स्ट जो वीक है डब्ल्यू ई ए के वाला, इसका अर्थ है कमज़ोर। तो इसका आपका अर्थ हो जाएगा कि आज मैं बहुत ही कमज़ोर फील कर रही हूँ। This ghee is pure. तो यहाँ पे क्या है बच्चों, ये जो नेक्स्ट जो पोर वर्ड है इसका अर्थ है भिगोना, डुबोना किसी चीज़ में, है ना। तो यहाँ प्योर का अर्थ है शुद्ध, तो यहाँ पे होगा दिस घी इज प्योर, यह घी शुद्ध है। माय आंसर is right, यहाँ पर भी दो राइट दे रखे हैं। तो बच्चों जो फर्स्ट राइट है W R I T E वाला, इसका अर्थ है लिखना, और नेक्स्ट है राइट मतलब सही। तो इसमें आपका आंसर होगा ये वाला right, R I G H T वाला, मतलब मेरा आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, राइट द फॉलोइंग आंसर्स. यहाँ पर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर्स लिखने हैं, जिसमें कि मैंने आपके लिए आंसर्स को इजी बनाने के लिए मैंने सेंटेंसेस पूरे लिख दिए हैं। बस आपको एग्जैक्ट जो आपकी चीज़ें हैं वही इसमें फिल करनी है। जैसे हाउ ओल्ड आर यू, तुम कितने साल के हो। तो मैंने यहाँ लिख दिया I am dash years old. तो अब आप जितने साल के हो वो नंबर आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे I am six years old, I am nine years old, इस तरीके से। What is your name, आपका नाम क्या है। तो इसका आंसर है माय नेम इज़ डैश. आपका नाम जो भी है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, जैसे my name is Preeti, अंकुर, इस तरीके से कुछ भी लिख सकते हैं। Next, in which school do you study, आप किस स्कूल में पढ़ते हैं? I study in dash school, यहाँ पर आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है। Who is your class teacher, आपकी क्लास टीचर कौन है? My class teacher is miss, Mrs and mister, and फिर लास्ट में डैश है। बच्चों ये मिस और मिसेस एंड मिस्टर का मैं अर्थ बता देती हूँ। मिस का मतलब है जो अनमैरिड गर्ल्स हैं उनके लिए, और मिसेस मैरिड के लिए, और मिस्टर है बॉयज़ के लिए। ओके, नेक्स्ट है what is the name of your school principal, आपके स्कूल प्रिंसिपल का क्या नाम है? My school principal's name is dash, जो भी नाम है वो आपको यहाँ फिल करना है। Who is your best friend, आपकी बेस्ट फ्रेंड कौन है? My best friend is dash, जो भी है उसका नाम लिख दें। वेयर do you live, आप कहाँ रहते हैं? I live in dash, आप जिस जगह पर रहते हैं उसका एड्रेस यहाँ पर लिखना है। What is your, what is the name of your state, आपके राज्य का क्या नाम है? The name of my state is, जो भी नाम है वो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है बच्चों, write ten lines on my house, आपको अपने घर के ऊपर दस लाइनें लिखनी है। यहाँ मैंने लिख दी हैं। अगर आपके घर के अकॉर्डिंग कुछ चेंज करना हो इसमें तो आप उन्हें चेंज करके लिख सकते हैं। फर्स्ट लाइन है my house is neither very big nor very small, मेरा घर ना ही ज़्यादा बड़ा है और ना ही ज़्यादा छोटा है। नेक्स्ट लाइन है there are three rooms in my house, मेरे घर में तीन कमरे हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट लाइन है in my home there are two bathrooms one kitchen, मेरे घर में दो बाथरूम्स और एक किचन है। Fourth line all the room of my house are well decorated, मेरे घर के सारे कमरे बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेटेड हैं, सजे हुए हैं। I love sea green, मुझे सी ग्रीन कलर पसंद है। So my room is sea green in colour with nice painting, इसीलिए मेरे कमरे में सी ग्रीन कलर का पेंट हो रखा है। और नेक्स्ट है we have also a dining room, हमारे पास डाइनिंग रूम भी है। We have a large LED TV in our dining room, और हमारे डाइनिंग रूम में एक बड़ी एलईडी टीवी भी लगी हुई है। In front of our house there is a garden, और मेरे घर के सामने एक गार्डन भी है। My house saves me from all seasons, मेरा जो घर है वो मुझे हर ऋतुओं में बचाता है, जैसे ज़्यादा गर्मी में, ज़्यादा ठंड में, ज़्यादा बारिश में हमें अपने घर में ही सुरक्षित महसूस होता है। नेक्स्ट लाइन है I have a dream to build my house more royal, और मैं अपने घर को, मेरा सपना है और भी ज़्यादा अपने घर को शाही घर की तरह बनाने का, सुंदर तरीके से सजाने का। और बच्चों इस क्वेश्चन में आपको ड्रॉ इट्स पिक्चर लिखा हुआ है ना, मतलब कि आपको अपने घर की पिक्चर भी ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पर मैंने एक पिक्चर ड्रॉ कर दी है, आप चाहें तो कुछ डिफरेंट जैसा आपका घर दिखता है उस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। ओके बच्चों, thank you.